नमस्कार दोस्तों, Amazing Facts में आपका स्वागत है दोस्तों लड़कियों के बारे में एक बहुत ही प्रचलित कहावत है कि लड़कियों को समझना मुस्किल ही नहीं बलके नामुम्किन है और ज्यादे तर लोग लड़कियों को ना समझ पाने के वज़े से हमेशा के लिए खो देते हैं तो आज मैं बताने वाला हूँ लड़कियों का सोच और चाहतों के बारे में कुछ ऐसी बातें जो आपका जानना बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों शुरू करने से पहले बता दूँ कि गला खराब होने के वज़े से आवाज में थोड़ी दिक्कत आ सकती है और इसके लिए मैं शमा प्रार्थी हूँ दोस्तों दुनिया की ज्यादतर लड़कियां लड़कों के अंदर तीन चीजे देखना चाहती है पहला है उनको विजवास करे दूसरा है उनका केर करे और उनको सम्मान करे और तीसरा है उनको खुस रखे दुनिया की ज्यादतर लड़कियों में कुछ लड़किया लड़कों के चैरे को देखकर कुछ लड़किया उसके बुद्धी को देखकर और कुछ स्मार्टनेस को देखकर अकरशित होती है लेकिन दुनिया की लगवक सभी लड़किया इन तीन चीजों को जरूर चाहती है दुनिया की ज्यादातर लड़किया आई लव यू शब्द को सुनना बेहती पसंद करती है क्योंकि ये शब्दुन को एहसास दिलाता है कि वो काफी खुबसूरत है और औरों से काफी अलग है लड़किया अपने बारे में प्रशंक से सुनना काफी पसंद करती है लेकिन ये सुनने के दोरान वो समझ नहीं पाती कि जुनकर कैसा रियक्ट करना चाहिए लड़कियों को समझ पाना काफी मुस्किल है इसलिए कोई भी लड़की क्या सोच रही है ये अनुमान कर बताना काफी मुस्किल है लड़कियों को कभी एहसास ना कराएं कि वो इसलेस है इससे लड़किया काफी वड़क जाती है क्योंकि ज्यादतर लड़कियां अपने आपको बहुत ही special feel करवाना चाहती है यही कालने कि कोई भी लड़का अगर किसी लड़की की जूटी तारीफ करता है तो वो लड़की काफी अकरशित होती है इसके बावजूद कि वो लड़की जानती है कि वो लड़का जूट बोल रहा है दुनिया की ज्यादतर लड़कियां केरलेस लड़के को जैसे पसंद नहीं करती वेसे ही ज्यादतर सीरियस लड़के को भी पसंद नहीं करती ज्यादतर लड़कियां अपने बारे में अपनी पसंद के बारे में और अपनी हॉबिस के बारे में औरों को सुनाना काफी पसंद करती है अगर कोई लड़की किसी लड़के को पसंद करती है तो उस लड़की की बुराईयों को ज्यादतर समय पर समझने ही पाती या फिर समझना नहीं चाहती लड़कियों के बारे में एक चीज काफी मशूर है कि लड़किया पुराने बॉइफिंट को दिमाग में और प्रेसेन बॉइफिंट को दिल में रखती है और ज्यादतर लड़किया अपना पहला क्रश को बोलाने ही पाती अगर कोई लड़कि किसी चीज को लेकर गुस्ता होती है तो जरूरी है उसको कुछ समय के लिए अकेला छोड़ देना क्योंकि उस समय समझाने से वो और भी ज़्यादा भड़क सकती है ज्यादतर समय पर लड़कियां खोस रहना काफी पसंद करती है अगर कोई लड़की बूलती है कि वो बहुत दुखी है लेकिन वो रो नहीं रही इसका मतलब है वो अंदर ही अंदर रो रही है तो दोस्तो आपको अगर वीडियो अच्छा लगे तो सब्सकाइब करें और बेल बटन पर प्लिक करें और आप लड़कियों के बारे में क्या सुझते हैं नीचे कॉमेट वॉक्स पर लिख कर बताएं